दोस्तों स्वागत है आप सभी का। IFFCO में आई हुई वैकेंसी के बारे में बात करेंगे। दोस्तों काफ़ी अच्छी स्टाइपेंड यहाँ पे दिया जा रहा है, पैंतीस हज़ार पर मंथ जो आपको यहाँ पे दिया जा रहा है। पूरा डिटेल इन्फॉर्मेशन है, घर बैठे जो है इसका एग्जामिनेशन आपको प्री एग्जाम देना है, पूरी इन्फॉर्मेशन बताएंगे, थोड़ा सब्र कीजिए। इसके साथ साथ फॉर्म को भी फिलअप करके आपको बताएंगे कैसे फिलअप करना है। पसंद आएगा दोस्तों लाइक कीजिएगा, रिक्वेस्ट है पूरा वीडियो एक बार देख लीजिए ताकि आपके सारे डाउट्स जो यहाँ पे क्लियर हो सकें। चलिए दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे कि बेसिकली यहाँ पे जो जैसे कि मैंने बताया वीडियो की स्टार्टिंग में, यहाँ पे जो है आपको स्टाइपेंड मिलेगा क्योंकि ये जो है अप्रेंटिस है IFFCO में। तो यहाँ पे जो आपको पैंतीस हज़ार पर मंथ जो है स्टाइपेंड दिया जा रहा है। यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में जान लेते हैं क्योंकि बहुत ही ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है सिलेक्शन प्रोसीजर में। तो देखो दोस्तों यहाँ पे देखिए सिलेक्शन प्रोसीजर में क्या-क्या है। आपका जो है कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा और इसको जो है दोस्तों आप जो है अपने लैपटॉप से घर बैठे दे सकते हैं। ये प्री एग्ज़ाम है दोस्तों। फिर इसके बाद अगर आप प्री एग्ज़ाम में क्वालिफाई हो जाते हो, शॉर्टलिस्ट हो जाते हो, तो आपका जो है यहाँ पे ऑनलाइन फाइनल ऑनलाइन टेस्ट होगा, जिसका जॉब लोकेशन मतलब जिसका एग्जामिनेशन सेंटर अहमदाबाद, बेंगलुरु, भुवनेश्वर, चंडीगढ़, चेन्नई, देहरादून, दिल्ली, हैदराबाद, इंदौर, जयपुर, कोलकाता, लखनऊ, मुंबई, पटना रखा गया है। ये आपका दोस्तों एग्जामिनेशन सेंटर है, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे और क्या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, यहाँ पे जब आप फॉर्म फिलअप करेंगे तो आपको दो एग्जामिनेशन सेंटर देने पड़ेंगे प्री एग्जाम होने के बाद, ये बात ध्यान रखिएगा। जब आप फॉर्म फिलअप करेंगे वहाँ पे दो एग्जामिनेशन सेंटर आपको देने हैं। इसके बाद दोस्तों फाइनल जो एग्जामिनेशन सेंटर होगा वो आपका हो जाएगा और फाइनल जो मार्क्स होंगे उसके बेसिस पे, जो फाइनल एग्जाम होगा उसके बेसिस पे जो है आपको पर्सनल इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं कि वैकेंसी जो है किस पोस्ट के लिए आई है, क्या एज लिमिट वगैरह है। तो देखो दोस्तों यहाँ पे जो वैकेंसीज़ हैं, यहाँ पे बी बी टेक के कैंडिडेट जो अप्लाई कर सकते हैं। डिसिप्लिन जो है केमिकल है, मैकेनिकल है, इलेक्ट्रिकल है, इंस्ट्रूमेंटेशन है, इलेक्ट्रॉनिक और सिविल वाले कैंडिडेट जो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। सिक्सटी परसेंटेज दोस्तों यहाँ पे रिक्वायरमेंट है जनरल ओबीसी के लिए। फिफ्टी फाइव परसेंट दोस्तों यहाँ पे बाकी अदर्स कैंडिडेट के लिए रिक्वायरमेंट है। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे जो है दो हज़ार इक्कीस के बाद के पास आउट वाले कैंडिडेट जो है अप्लाई कर सकते हैं। और जो मान लीजिए जिनका अभी एग्जामिनेशन हुआ नहीं है फाइनल ईयर का या फाइनल ईयर में है, अगर उनका एग्जामिनेशन वगैरह फाइनल सेमेस्टर के जो एग्जामिनेशन है वो अगस्त दो हज़ार चौबीस में हो जाता है तो वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इस बात को आपको ध्यान रखना है। एज लिमिट दोस्तों यहाँ पे तीस साल रखी गई है, तीस साल जो है एज लिमिट रखी गई है। एस सी एस टी को तीन साल का रिलैक्सेशन, सॉरी पाँच साल का रिलैक्सेशन और ओबीसी को तीन साल का रिलैक्सेशन जो है यहाँ पे दिया जा रहा है। जॉब लोकेशन दोस्तों ऑल ओवर इंडिया में होने वाला है और ये जो ट्रेनिंग पीरियड दोस्तों एक साल का है। एक साल के अंदर जो आपको पैंतीस हज़ार पर मंथ सैलरी दी जा रही है।
अब यहाँ पे दोस्तों फॉर्म को अप्लाई कैसे करना है, फॉर्म को अप्लाई करने के लिए लिंक मैंने आपको दिया हुआ है, उस लिंक को आप क्लिक करेंगे, फॉर्म को फिलअप करके मैं अभी थोड़ी देर में दिखाता हूँ। उससे पहले लास्ट डेट देख लेते हैं। तो 31/7/2024 जो है इसकी लास्ट डेट है, मतलब 31 जुलाई 2024 जो इसकी लास्ट डेट है। यहाँ पे नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ का डिस्क्लोज नहीं किया गया है कितनी नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ होंगी, लेकिन दोस्तों अगर आप कुछ नहीं कर रहे हैं तो ज़रूर इसको फिलअप कीजिए। चलिए बताते हैं कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है। अप्लाई करने के लिए इनके ऑफिशियल पेज पे आना है। यहाँ पे दोस्तों सारा आप देख सकते हो जो मैंने बताया, सारी चीज़ें जो यहाँ पे लिखी हुई है, सब चीज़ जो है मैंने बताया है। आप फॉर्म को फिलअप करने के लिए यहाँ पे अगर आप आते हो तो क्लिक here to register का ऑप्शन है, इसको जो है सबसे पहले आपको क्लिक करना है। यहाँ पे जो है दोस्तों अपने आप को आपको रजिस्ट्रेशन करना है, तो मेल आईडी देना है, यहाँ पे पासवर्ड क्रिएट करना है, आपका फुल नेम लिखना है, मोबाइल नंबर लिखना है, नेक्स्ट करना है। ये सब करेंगे तो आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों फर्दर फॉर्म को फिलअप करने के लिए यहाँ पे जो भी चीज़ें पूछी जाएंगी वो आपको यहाँ पे फिलअप करना पड़ेगा। तो सिंपल सा फॉर्म है, मोबाइल से फॉर्म फिलअप कर सकते हो। अगर आप इंटरेस्टेड हो दोस्तों तो ज़रूर अप्लाई कीजिए। फॉर्म को फिलअप करने के लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी वगैरह नहीं लिया जा रहा है, फ्री का ये फॉर्म है दोस्तों। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो ज़रूर इस फॉर्म को फिलअप कीजिए। ये इन्फॉर्मेशन आई हुई थी। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल पे नए सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।